देखिए, आप सभी को पता था, दो दिन पहले ही आपके सामने CTET DECEMBER 2024 का नोटिफिकेशन आया था, जिसकी एग्जाम डेट आपकी एक दिसंबर थी, बट अब इसको अब चेंज कर दिया गया है। इसको चेंज करके आपका पंद्रह दिसंबर यहाँ कर दिया गया है। इस नोटिस को आप लोग देख लेना, ठीक है, यहीं पर आपका दिया हुआ है, जो रिवाइज आपका ये पब्लिक नोटिस आपके सामने आया, पहले वाला आपका हटा दिया गया है। आप लोग जब इसको जाके चेक करोगे इस पब्लिक नोटिस के अंदर, यहाँ पर देखिए सिंपल सा लिखा हुआ है कि जो आपका CTET का एग्जाम था भाई पहले आपका एक दिसंबर को होने वाला था, ठीक है, लेकिन किसी प्रशासनिक कार्य की वजह से, और देखिए प्रशासनिक कार्य कई वजह हो जाती है, सबसे बड़ी जो अभी वजह जो निकल कर आ रही है, हालांकि कई वजह है कि देखिए जो आपकी CTET की जो यूनिट होती है पटपड़गंज के अंदर, तो जो मेन आपकी जो CTET CTET कह रहा हूँ, जो सीबीएसई की जो मेन ब्रांच होती है, तो वहाँ के जो एम्प्लॉय होते हैं उनके उनको काम के अंदर ले लेते हैं अपने बाकी के दूसरे एग्जाम के अंदर, लाइक आपके बोर्ड के जो एग्जाम होते हैं। तो दूसरा कारण ये भी था इस बार CTET के अंदर आपका चेंज होने वाला था, बट वो चेंज नहीं हो पाया क्योंकि इनकी वजह से ही कमी रही थी, अदरवाइज कुछ ना कुछ चेंजेस इस बार आपके एग्जाम में देखने को मिलते, बट इस बार कोई भी चेंज नहीं है, वही सिलेबस वही पैटर्न है। तो ये संभावना आपके आगे के CTET के लिए बढ़ गई है। तो प्रशासनिक कार्यों में कई सारे कार्य हैं, जिसमें एक कार्य ये भी आपका आ रहा है जो एम्प्लॉय की जो शॉर्टेज यहाँ पर हो रही है, जिसकी वजह से जो अब आपकी एग्जाम की जो डेट है वो आपकी पंद्रह दिसंबर रहने वाली है, ठीक है, पंद्रह दिसंबर रहने वाली है। बाई चांस अगर आपके जो कैंडिडेट है उनका नंबर ज़्यादा है तो एक दिन पहले भी इस एग्जाम को ले सकते हैं, यानी कि चौदह दिसंबर को ले सकते हैं। चौदह दिसंबर के अंदर दिमाग खराब ही होना है, अगर हो सके तो सीबीएसई इसको अपना एक दिन एग्जाम कंडक्ट करा ले। चौदह दिसंबर को अगर एग्जाम लेंगे वही होगा, दो दो शिफ्ट के अंदर एग्जाम होगा, फिर वही है, पता कैसे चलेगा किसमें आसान आ रहा है किसमें हार्ड आ रहा है। नॉर्मलाइजेशन के बारे में इन्होंने जब ऑनलाइन शिफ्ट के अंदर पेपर हुआ था तब भी कुछ नहीं करा था, ठीक है। तो ये मतलब गड़बड़ी इसके अंदर संभावना देखने को मिलती है और सीबीएसई कोई खास इसके ऊपर ध्यान देता भी नहीं है, इसलिए अगर पंद्रह दिसंबर को ही हो जाए तो वो ज़्यादा आपके लिए यहाँ पर ठीक रहने वाला है। देखिए क्या होता है, लेकिन संभावना तो यही आपकी बन रही है। आप लोग डेली कोर्स लेते जा रहे हो, चाहे आपका CTET का पेपर फर्स्ट हो, पेपर सेकंड हो, या दोनों ही आप लोग लेना चाहते हो, तो मेरी एप्लीकेशन पर ये आपका कोर्स चल रहा है, जिसमें अभी आपका डिस्काउंट भी चल रहा है, जो आपका तीस तारीख तक ही आपका डिस्काउंट रहने वाला है। तब तक आप इस कोर्स के माध्यम से पढ़ सकते हो, जिसमें सभी सब्जेक्ट के टीचर आपको पढ़ाते हैं, सारा कंटेंट इसके अंदर आपको देखने को मिलता है जितना भी आपके सामने है। कल मैंने एक वीडियो बताई थी आपको, सिलेबस के साथ को डिस्कशन करा था, क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, सेल्फ स्टडी बताई थी और बैच लेना है, बैच के माध्यम से आपको पढ़ना है, वो सभी चीज आपको बताई थी। सेल्फ स्टडी में आपको चीजें अपने पास से तैयार करनी पड़ती है, लेनी पड़ती है, कंटेंट खरीदना पड़ता है। बैच के अंदर आपको फिर एक रुपये इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ती। ये चीज आप लोग दोनों में से कोई एक चीज देख सकते हो। आज मेरी आठ बजे आठ बजे सीडीपी के सिलेबस के बारे में मैं आपको बताऊंगा। सीडीपी का जो सिलेबस होता है आपके एग्जाम में तीस तीस नंबर का दोनों पेपर के अंदर आता है, लेकिन दूसरे सब्जेक्ट में भी बहुत आपको हेल्प करता है। और इस वाली बात को मैं कहता हूं कि कम से कम आपका सीडीपी का जो आपका एक एक आपका सब्जेक्ट होता है वो कम से कम 45-50 नंबर का बन जाता है। इसको आज मैं आप लोगों के सामने आठ बजे आपको चीजें बताऊंगा, कौन कौन से टॉपिक क्या पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, ताकि आप लोग इनके अंदर पूरे में से पूरे नंबर लेकर आ सको। क्योंकि कल की वीडियो में बाकी के जितने भी सब्जेक्ट है, ईवीएस हो, सोशल साइंस हो, साइंस हो, मैथमेटिक्स हो या भाषा हो, वो कल की वीडियो के अंदर मैंने आपको बता दिए थे, बुक्स बता दी थी क्या पढ़ना होता है, किन गलतियों से बचना होता है, उस वीडियो को जाके देख लेना। और जो बच्चे 130 प्लस लेकर आए उनके बारे में कल ही मैंने आपको बता दिया था। बाकी घबराइए मत, कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है कि कोई इसके अंदर आपको यहाँ पर घबराना है, ठीक है।